नमस्कार दोस्तों, Get Success 247 के एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो एक और इम्पॉर्टेंट आपके लिए वीडियो लेके आ चुका हूं, राजस्थान की मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रेजेंट की भर्ती कह सकते हैं, वनपाल और वन रक्षक। सभी को पता है, आपके अभी फॉर्म वगैरह अभी भी चल ही रहे हैं। तो यहाँ पे आप सभी के बहुत सारे इंपॉर्टेंट डाउट्स हैं और कुछ मैं मेरी तरफ से इंपॉर्टेंट आपके लिए यहाँ पे पॉइंट्स लेके आया हूँ। देखिए, तीन इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले मैं आपको यही चीज़ें क्लियर कर देता हूँ, क्या क्या है, तैयारी किस हिसाब से करनी है, Syllabus बेसिकली क्या रहेगा, Best Books आपकी यहाँ पे क्या रहने वाली है। तो ये तीन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना, ये सभी के डाउट्स है। 99% स्टूडेंट्स के अभी तक यही डाउट निकल के आ रहे हैं कि सर Syllabus में क्या आएगा क्या नहीं आएगा, क्योंकि देखिए ऑफिशियल Syllabus अभी तक नहीं आया है। RSMSSB ने अभी तक ऑफिशियल Syllabus नहीं बताया है। सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे वीडियो में, तो वीडियो में बने रहिएगा। Best Books के बारे में यहाँ पे बताने वाला हूँ। सभी दोस्तों का यही डाउट आ रहा है कि सर ऑफिशियल Syllabus पता नहीं कब तक आएगा, हम हमारी तैयारी स्टार्ट करना चाहते हैं, तो हमें कुछ ऐसा बता दो कि हम हमारी तैयारी शुरू कर सकें, ताकि जब भी ऑफिशियल Syllabus आ जाए तो हम उसके हिसाब से कुछ कमांड बुक वगैरह बाद में लेके आ जाएंगे, लेकिन एटलीस्ट हम तैयारी शुरू कर सकें, इस हिसाब से हमें कुछ इंपॉर्टेंट गाइड दे दो, ठीक है, गाइड कर दो। तो वही चीज़ें आज इस वीडियो में लेके आया हूँ, बने रहिएगा वीडियो के एंड तक, हर एक चीज़ डिटेल में समझाने वाला हूँ। सबसे पहली चीज़, तैयारी कैसे करें, ठीक है। फॉर्म वगैरह आपने भर दिया है, टेंथ पास और ट्वेल्थ पास आपका मांगा गया है। डिटेल जो अदर जो डिटेल्स है इस वैकेंसी की, तो वो मैंने अलग वीडियो बना दी है पहले ही, आपको देखना है तो चैनल पे आके देख सकते हो। कुछ पर्सनली डाउट पूछने हैं तो मेरे इंस्टाग्राम हैंडल, जितने भी मेरे सोशल मीडिया हैंडल है, जैसे कि टेलीग्राम है, इंस्टाग्राम है, फेसबुक, व्हाट्सएप, सभी की जो डिटेल है वो आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। कोई पर्सनल डाउट पूछना तो आप वहाँ पे पूछ सकते हो। फिर से टॉपिक पे आ जाते हैं, <clears throat> सॉरी, फिर से यहाँ पे टॉपिक पे आ जाते हैं। तैयारी कैसे करें, Syllabus और बेस्ट बुक कैसे करें तैयारी। उससे पहले मैं ले लेता हूँ पार्ट हमारा Syllabus का, ठीक है। वैसे तो मैं आपको Syllabus बता चुका हूँ, एक वीडियो मैंने सेपरेट डाला हुआ है, अगर आपको वो वीडियो देखना है तो चैनल पे जाओ, आराम से मिल जाएगा। लेकिन इस ये वीडियो देखना आए हो तो यहाँ पे भी मैं आपको बता देता हूँ, बेसिक बेसिक चीज़ें आपको बता देता हूँ, ताकि अगर Syllabus थोड़ा बहुत चेंज होता भी है पिछली बार के हिसाब से तो आप अपनी तैयारी जो है वो अभी शुरू कर सकते हो। तो बेसिक बेसिक चीज़ें देखते हैं क्या क्या आएगा। देखिए आपका जीके आएगा, ये तो 100% है, सभी को पता है, 100% आपका जीके आने वाला है। इंडिया राजस्थान दोनों का जीके आएगा, ठीक है। तो इंडिया प्लस राजस्थान में यहाँ पे लिख देता हूँ, ये चीज रट लो। अब हमारे दोस्त पूछ रहे हैं कि सर इसके लिए बुक बता दो अलग से। देखिए जो भी हमारे दोस्त पटवारी की तैयारी कर रहे हैं, राजस्थान की किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, या जिन्होंने पुलिस कांस्टेबल की तैयारी की है, किसी ने एसआई की की होगी, राजस्थान जीके की बुक सबके पास होगी, इंडिया जीके की बुक सबके पास होगी, तो फालतू पैसे लगा के नई बुक नहीं लानी है, ठीक है। उसी पुरानी बुक से जो पहले तैयारी कर चुके हैं, नए हैं उनके लिए बता दूंगा कौन सी बुक लानी है। पहले ये सुन लीजिए, जो पुराने स्टूडेंट्स हैं, नई बुक लाने से सिलेक्शन नहीं होता है, सीधी सी बात पहले ये समझ लीजिए।
जीके का पार्ट आपको सबसे पहले कवर अप कर लेना है, plus current affairs. Current affairs Rajasthan और इंडिया दोनों का आने वाला है, तो करंट अफेयर्स अभी से पढ़ना शुरू कर दीजिए। राजस्थान जीके, इंडिया जीके पढ़ सकते हो, ये दो चीज़ें कंप्लीट हो गई, आपका राजस्थान जीके पूरा आने वाला है। देखिए राजस्थान जीके और इंडिया जीके में मेन मेन जो टॉपिक है वो बता देता हूँ। वैसे तो मैंने इसका Syllabus बनाया हुआ है, ठीक है, वहाँ से जाके देख लेना, मैं उसका लिंक दे दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। देखिए ज्योग्राफी आएगा, हिस्ट्री आएगा, आर्ट एंड कल्चर आएगा, ये तीन इंपॉर्टेंट आपके जो टॉपिक है वो आने वाले हैं राजस्थान जीके के और इंडिया जीके के। डाउट क्लियर हुआ? करंट अफेयर्स मैंने आपको बता ही दिया है। उसके अलावा और क्या क्या आएगा आपका, मैथमेटिक्स, ठीक है, मैथ्स आएगा। देखिए वैसे भी ये जो वैकेंसी है टेंथ और ट्वेल्थ बेसिस की है, तो टेंथ लेवल तक का आपका मैथ्स आएगा। जो मैथमेटिक्स आती है एग्जाम में वो टेंथ लेवल की आएगी, ठीक है। तो टेंथ लेवल तक जो भी आपके टॉपिक्स है कवर अप कर लीजिए, मैथमेटिक्स आपकी आने वाली है। इसके अलावा एवरीडे साइंस आएगी, ठीक है, बेसिक साइंस जिसे कहते हैं, ज़्यादा डीप में नहीं आने वाली, ठीक है, जो सामान्य विज्ञान जिसे आप कह सकते हो। एवरीडे साइंस को हम क्या कहेंगे, दैनिक विज्ञान, ठीक है, हिंदी में कह दे रहे हैं दैनिक विज्ञान। तो आपका जो एवरीडे साइंस है उसका पार्ट आने वाला है। थोड़ा सा समझा रहा हूं जो नए हैं उनके लिए, बाकी जिन्होंने पहले Syllabus देखा हुआ है वो थोड़ा सा आगे करके बेस्ट बुक वगैरह वो चीज़ें देख सकते हैं। एक आपका टॉपिक था सोशल स्टडीज़। वैसे ये जो Syllabus वगैरह ना स्क्रीन पे दिखा दूंगा, यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लेना। सोशल स्टडीज़ का जो टॉपिक है ये किया आएगा, और बेसिकली अभी तक यही है। पुराने Syllabus से अगर कंपेयर करूं तो यही था। और ये चीज़ एक और बता दूं, पिछली बार ये जो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया था वो वन विभाग ने ही करवाया था। इस बार कौन करा रहा है, RSMSSB। तो इतना तो कंफर्म है कि थोड़ा बहुत चेंजेस जरूर होगा Syllabus में, एग्जाम पैटर्न में भी चेंज होगा। तो अभी ये नहीं कह सकते कि किस सब्जेक्ट के कितने क्वेश्चंस आएंगे, ये अभी आपको कोई भी नहीं बता सकता। पचास क्वेश्चन आएंगे, सौ क्वेश्चन आएंगे, डेढ़ सौ, दो सौ कितने आएंगे अभी किसी को कुछ नहीं पता है। लेकिन बेसिक बेसिक चीजें जिससे आप अपनी जो प्रिपरेशन है वो स्टार्ट कर सको, इसीलिए वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है, ये चीजें पढ़ लो। नेक्स्ट बात अगर करते हैं बेस्ट बुक की, तो बेस्ट बुक के लिए देखिए जिन जिन्होंने पहले से तैयारी कर रखी है जीके की या इंडिया जीके की बुक आपके पास होगी, वहीं से आप पढ़ लीजिए, नहीं तो ल्यूसेंट की बुक है, वहां पे इंडिया जीके साइंस आपको सब मिल जाती है। मैथमेटिक्स की कोई भी कॉमन बुक लेके आ जाइए, ऐसी कोई एकदम हार्ड बुक मत लाइए जिसमें आपको भी ना समझ में आए। नॉर्मल कोई भी बुक ला सकते हो जिसमें थोड़े बहुत टॉपिक्स हो, जो बेसिक टेंथ लेवल तक के सभी टॉपिक्स आपको मिल जाए, वैसे बुक से आप पढ़ सकते हो। एवरीडे साइंस और जो सोशल सोशल स्टडीज है इसको आप अभी छोड़ सकते हो थोड़े दिनों तक, जब तक इसका ऑफिशियल Syllabus नहीं आता है तब तक आप सोशल स्टडीज़ वाले टॉपिक को एक बार के लिए छोड़ सकते हो, क्या पता इस बार आए ना आए, ठीक है। हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं है इन टॉपिक्स की, लेकिन इन टॉपिक्स की हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है। अब ऐसे स्टूडेंट्स जो पहली बार राजस्थान का एग्जाम देने वाले हैं या पहली बार इस वनपाल वन रक्षा का एग्जाम दे रहे हैं, जिनके पास कोई भी बुक नहीं है, उनके लिए सीधा सीधा बता दूं, इंडिया जीके और ये जो एवरीडे साइंस है ये आपको ल्यूसेंट की बुक में मिल जाएगा, ठीक है। सिंपल सा है, ज़्यादा आपने को टफ नहीं करना है, बहुत ज़्यादा डीप में नहीं आता है ये चीज़ें। करंट अफेयर्स आप डेली पढ़ते रहिए या मंथली बुक्स लाते रहिए। मंथली बुक्स आती है करंट अफेयर्स की, वहाँ से करंट अफेयर्स स्टार्ट कर दीजिए पढ़ना। ल्यूसेंट की बुक लाइए जहाँ से आप इंडिया जीके पढ़ सकते हो, एवरीडे साइंस पढ़ सकते हो। नेक्स्ट बात करूँ अगर मैं राजस्थान जीके की, तो काफ़ी सारी बुक्स है। लक्ष्य की है, धरोहर की है, आरबीडी पब्लिकेशन की धरोहर की आती है, लक्ष्य की बुक अच्छी आती है। तो ये दो तीन कुछ बुक्स है, यहाँ से आप अपनी राजस्थान जीके कवर अप कर सकते हो। ये तो बात हो गई बेस्ट बुक की और Syllabus की। देखिए बुक्स अगर पहले से अवेलेबल है ना तो नई मत लाना, पुराने से ही पढ़ लो, Syllabus कवर अप करना है हमको तो, ठीक है। तैयारी कैसे करें, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। देखिए राजस्थान का एग्जाम है तो राजस्थान जीके इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, इसका मतलब ये नहीं कि इनको आप छोड़ दो, ठीक है। तो अभी आप बेसिक क्या कर सकते हो, करंट अफेयर्स पे ठीक ठाक फोकस करिए, क्योंकि देखिए करंट अफेयर्स से क्या होता है कि जैसे जैसे करंट अफेयर्स पढ़ते हो ना, उनके साथ जब स्टैटिक जीके पढ़ते हो तो राजस्थान की जीके और इंडिया की जो स्टैटिक जीके है वो आपकी ऑटोमेटिक कवर हो जाती है। क्योंकि जैसे ही करंट अफेयर्स में कोई टॉपिक आता है उसकी जब आप डिटेल्स पढ़ते हो तो इंडिया जीके और राजस्थान जीके आपकी ऑटोमेटिक कवर अप हो जाती है, ठीक है। तो करंट जीके डेली पढ़ी है, डेली, ठीक है। तैयारी के हिसाब से करनी है वो आपको बता रहा हूँ। करंट अफेयर्स को आप अपने डेली रूटीन में लेके आ जाइए, चाहे कैसे ही पढ़ो, आप मंथली बुक्स ला के पढ़ रहे हो या डेली के वीडियोस देख के पढ़ रहे हो या किसी पीडीएफ से पढ़ रहे हो, जैसे आपकी इच्छा है आप पढ़ सकते हो। लेकिन करंट अफेयर्स को अपने डेली रूटीन में ऐड कर दीजिए, ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जैसे मैंने आपको बता दिया करंट अफेयर्स के साथ साथ आपकी स्टैटिक जो जीके है वो आपकी ऑटोमेटिक कवर अप हो जाती है। राजस्थान जीके स्टार्ट कर दीजिए एकदम बेसिक से। मैंने आपको बता दिया geography, history, art and culture Rajasthan का और इंडिया का दोनों का आने वाला है। तो अभी से अगर आप कोई और एग्जाम की तैयारी नहीं कर रहे हो, जो जो हमारे दोस्त पटवारी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए तो ये Syllabus कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि देखिए उनके राजस्थान जीके है, इंडिया जीके है, करंट अफेयर्स आ ही रहा है, मैथ्स भी उनके आ रहा है, साइंस उनके आ रहा है। एक बस ये सोशल स्टडीज़ का जो टॉपिक है वो अलग है, बाकी ये सारा का सारा पटवारी के एग्जाम में आ चुका है और ये सारा का सारा राजस्थान पुलिस कांस्टेबल में पहले से आ चुका है। तो जिन्होंने भी इन दो एग्जाम की तैयारी की है उनके लिए Syllabus कोई बड़ी बात नहीं, जो नए हैं उनके लिए समझा रहा हूँ। राजस्थान जी के, इंडिया जी के स्टार्ट कर दीजिए, डेली करंट अफेयर्स फोकस करिए। मैथमेटिक्स के बेसिक बेसिक टॉपिक्स निकालने स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है, क्योंकि इतना ज़्यादा हार्ड नहीं आएगा। मैं आपको बता देता हूँ, वन रक्षक वनपाल की जो वैकेंसी है, मैथमेटिक्स पे इतना ज़्यादा फोकस नहीं किया जाता है, डीप क्वेश्चन नहीं आते हैं, बेसिक लेवल के क्वेश्चन आएंगे, इजी आएंगे, इजी टू मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन आएंगे आपके एग्जाम में। तो इनके जो बेसिक टॉपिक्स है वो स्टार्ट कर दीजिए। उसके अलावा एवरीडे साइंस, एवरीडे साइंस में मैं आपको कुछ टॉपिक बता देता हूँ, है ना, क्या आपको क्या क्या पढ़ना है। यूनिट्स है, डिस्कवरीज, इन्वेंशन, यानी कि जो आविष्कार वगैरह है, इकाइयाँ हैं, यानी कि यूनिट्स है, वो पढ़ लीजिए। मेजरिंग टूल्स है, किसी चीज़ को मापने के जो यंत्र होते हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों में बता रहा हूँ, समझ जाइएगा, ठीक है। साइंटिफिक रीजंस है, देखिए जो एवरीडे साइंस है, जो दैनिक विज्ञान है, उसमें रीजन टाइप के क्वेश्चन आते हैं कि ये अगर ऐसे होता है तो ऐसे क्यों होता है, वो वाले क्वेश्चन आते हैं ना साइंस में, रीजन वाले, तो वो इसमें आते हैं, बेसिक क्वेश्चन है। कुछ डिफरेंसेज हैं और making decision perspective to science, science के संदर्भ में जो बेसिक क्वेश्चन होते हैं ना, जो आपको एवरीडे आपके आसपास देखने को चीज़ें मिलती है, वहीं से क्वेश्चन आएंगे एवरीडे साइंस में, समझ गए। तो ये मैंने आपको Syllabus डिटेल में बता दिया है। बुक्स की वगैरह बात कर ली है। देखिए ज़्यादा हार्ड बुक्स मत लाना मैथ्स वगैरह की, ताकि आपको दिक्कत ना हो, क्योंकि हमें इतने ज़्यादा टॉपिक कवर अप नहीं करना है, बहुत ज़्यादा डीप मैथ्स भी नहीं पढ़नी है। कोई नॉर्मल बुक पढ़ी है पहले से तो उससे भी कर सकते हो। एवरीडे साइंस वगैरह, करंट अफेयर्स, करंट अफेयर्स के तो खैर मंथली बुक लेके आ जाना, बहुत अच्छी रहेगी आपके लिए। राजस्थान जीके के लिए मैंने आपको बता ही दिया, अलग से बुक्स लेके आ जाना। स्टार्ट कर सकते हो तैयारी है। तो तैयारी आपको इस हिसाब से करनी है। राजस्थान जीके और इंडिया जीके आप अल्टरनेट पढ़ सकते हो, यानी कि एक दिन अगर आप राजस्थान जीके पढ़ते हो, दूसरे दिन आप इंडिया जीके पढ़ लीजिए, ठीक है। करंट अफेयर्स को डेली रूटीन में रख लीजिए। मैथ्स भी अगर आप डेली नहीं पढ़ते हो तो कोई बात नहीं, एक दिन छोड़ के एक दिन इसे भी आप कवर अप कर सकते हो। साइंस का भी आप इसी हिसाब से कर सकते हो, क्योंकि अभी आपको कम से कम 3 से 4 महीने का टाइम आपको अभी यहाँ पे डेफिनेटली मिलने वाला है, ठीक है। ये 100% है, इतना जल्दी आपका एग्जाम नहीं होगा। आपको चाहे कोई भी कह दे कि जनवरी फरवरी में या मार्च तक एग्जाम होगा, इतने जल्दी एग्जाम नहीं होने वाले हैं। अभी से बता रहा हूँ, 3 से 4 महीने कम से कम आपको मिलने वाले हैं, तो मेरे हिसाब से सफिशियंट है। अगर आपको 4 महीने भी मिलते हैं, कितने दिन हो जाएंगे, 120। हर दूसरे दिन एक टॉपिक कवर अप करते हो तो देखिए हर एक सब्जेक्ट के लगभग 60 टॉपिक आप कवर अप कर लोगे। एक दिन छोड़ के अगर आप एक दिन किसी टॉपिक का, किसी भी सब्जेक्ट का कोई टॉपिक कवर अप करते हो तो भी 60 टॉपिक कवर अप कर लोगे, बहुत है। अगर 90 दिन भी मिलते हैं तो भी आप अप्रोक्सीमेटली 40 से 50 या 45 टॉपिक कवर अप कर सकते हो, तो बहुत है। इतने कर लोगे तो पूरा आपका Syllabus ही हो जाएगा। लेकिन बात यही है, तैयारी अभी से शुरू करनी है। देखिए इसके अलावा कोई डाउट है तो पूछ लेना, ठीक है। मैंने थोड़ा सा शायद लेंदी बता दिया है, लेकिन ये तीनों जो पॉइंट है ना, मैंने कवर अप किए हैं, ठीक है। कोई डाउट है तो बता देना। Best Books, अभी मैं कंबाइंड बुक किसी को भी नहीं बताने वाला हूँ, पहले ही बता रहा हूँ। मार्केट में बहुत सारी बुक्स अवेलेबल है कंबाइंड, वो आ, किस पे डिपेंड है, जो पुराना जो Syllabus है ना सिर्फ उसी पे डिपेंड है। हाँ, एक और चीज़ है, जो पुराने पेपर्स है ना उसकी बुक आप ला सकते हो, मार्केट में बहुत सारी आ चुकी है बुक्स, किसी भी के लिए आओ, प्रैक्टिस सेट ला सकते हो, क्वेश्चंस लगाने हैं, प्रैक्टिस सेट तो कोई भी अच्छे ही होते हैं, लेकिन जो डिटेल वाली बुक्स आती है जिसमें सारा Syllabus दे रखा है, अभी वो मत लाना, एक बार डिटेल Syllabus आने दो, ऑफिशियल Syllabus आने दो, फिर कंबाइंड बुक लाना। तब तक क्या करना है आपको, सेपरेट बुक से पढ़ना है। स्ट्रेटेजी आपकी यही रहनी चाहिए। देखिए मैं तो सबसे बेस्ट यही मानता हूँ कि अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो कंबाइंड बुक से कभी सिलेक्शन नहीं होता है। हाँ, वो एज अ गाइड आप प्रेफर कर सकते हो, लेकिन सिलेक्शन चाहिए, पूरी डिटेल में टॉपिक कवर अप करना है तो सेपरेट जो बुक्स होती है वही सबसे बेस्ट होती है। ऑथेंटिक राइटर के लेके आइए और जो ऑथेंटिक पब्लिकेशन होता है उसी की अच्छी कोई बुक लेके आ जाइए, आपका Syllabus कवर अप हो जाएगा। तो ये कुछ बातें थी, इसके अलावा कुछ पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में बता देना। बाकी जो मेरे सोशल मीडिया हैंडल्स है पर्सनल, सारे मैंने आपको बता दिए, डिस्क्रिप्शन में सभी के लिंक दे रखे हैं, वहाँ जाके उन्हें फॉलो कर लेना। ये वाला वीडियो अगर आपको पसंद आया तो क्या करना है, सिंपली आपको पता है ना, वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर करना है। अपने दोस्तों में जितना हो सके शेयर कर दीजिए, कोई भी डाउट है तो पूछ लीजिए। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।